दोस्तों सीधे टॉपिक पे आ जाता है, जो न्यूट्रल का वायर हम यूज़ करते हैं घर के वायरिंग में वो क्यों जल जाता है, उसका कारण क्या होता है। हम क्या करते हैं कि जो न्यूट्रल का वायर है उसको बहुत ही हल्के में लेते हैं। ओके, हमें लगता है कि जो फेस वायर होता है, जो हम ज़्यादातर लाल वायर यूज़ करते हैं, वही सबसे ज़रूरी है। तो ऐसा नहीं होता है, क्योंकि जितना करंट आपके फेस वायर से दौड़ता है उतना ही करंट Neutral wire से निकल के वापस जाता है, उसको बोलते हैं रिटर्निंग पाथ। ओके, तो एक सर्कल कंप्लीट हो जाता है तभी हमारा इलेक्ट्रिकल काम कंप्लीट होता है। ओके, अगर न्यूट्रली वायर नहीं है आपके घर में तो लाइट जलेगा नहीं, कुछ भी उपकरण चलेगा नहीं। तो मेन मुद्दे पे आते हैं, जब हम वायरिंग करते हैं जो फेस का वायर होता है जिसमें करंट होता है वो तो हम अलग-अलग लेके जाके लोड के साथ कनेक्ट कर देते हैं। ओके, किसी सॉकेट के साथ कर देते हैं या स्विच के साथ कर देते हैं, लेकिन जो न्यूट्रल का वायर होता है उसको हम अलग-अलग नहीं ले जाते हैं। ओके, न्यूट्रल का वायर को हम कॉमन रखते हैं। लाइट का भी न्यूट्रल उसी में जोड़ दिया, सॉकेट का भी जो न्यूट्रल वाला वायर है उसी में जोड़ दिया, उन सभी वायर को एक ही साथ जोड़ के हम मेन Neutral wire के साथ कनेक्ट कर देते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है कि जो सॉकेट है उसमें तो आपने अलग-अलग फेस वायर दिया है, लेकिन जो Neutral wire है वो आपने कॉमन रखा है। दो तीन सॉकेट का एक ही न्यू-, Neutral wire रखा है और उसको जाके आपने Neutral wire में कनेक्ट कर दिया है, और दूसरे रूम का भी वैसा ही किया। तो यहाँ पे क्या होगा, जब करंट पास होता है फेस वायर से उतना ही करंट आपके Neutral wire से भी वापस आना चाहिए। तो यहाँ पे क्या हो जाता है, Neutral wire पे लोड पड़ जाता है, क्योंकि आपने Neutral wire को कमन कर दिया है, दो तीन सॉकेट को एक ही Neutral wire दिया है आपने, जबकि फेस वायर आपने अलग-अलग दिया था। तो यहाँ पे वायर पे लोड पड़ जाता है। तो जब वायर पे लोड पड़ जाता है तो वायर गर्म हो जाता है और धीरे-धीरे वो जलने लगता है। ओके, इसलिए Neutral wire जल जाता है। अगर आप हैवी लोड चलाते हो, जैसे एसी चलाते हो, गीज़र चलाते हो, हीटर चलाते हो, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, अलग-अलग सॉकेट रखते हैं और एमसीबी भी अलग-अलग रखते हैं और न्यूट्रल और फेस का वायर भी अलग-अलग रखते हैं। ओके, तो जो Neutral wire होता है वहाँ से टैपिंग करके यानी लूपिंग करके दूसरे सॉकेट और स्विचेस पे आप Neutral wire का कनेक्शन मत दीजिए, उसको अलग कीजिए। ओके, अ-, अगर आपके घर में सिक्स एम्पियर का सॉकेट बोर्ड है तो उसके लिए आप अलग से एमसीबी रख के अलग से वायरिंग कीजिए, तभी आपका जो वायरिंग है अच्छा रहेगा और Neutral wire पे कोई भी लोड नहीं पड़ेगा और Neutral wire नहीं जलेगा।